देख लीजिए क्वेश्चन थर्टीन देख लीजिए। एक तो याद रखिए क्वेश्चन थर्टीन में लॉग के चैप्टर में जब भी आप वन या हंड्रेड को देखें, वन या टेन या हंड्रेड को देखें, तो कुछ चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी। देखिए टेन रेज पावर जीरो जो है वो वन के इक्वल होता है, शांति है। टेन रेज पावर जीरो जो है वो वन के इक्वल होता है। उसी तरह टेन का स्क्वायर जो है वो हंड्रेड के इक्वल होता है। In terms of log, log of hundred to the base two के इक्वल होगा और log of one to the base ten zero के इक्वल होगा। मेरी बात नहीं समझ आ रही, खुद से बातें करता जा रहा हूँ मैं भाई, फिर से देख लो। Ten square is equal to hundred मैं कैसे लिख सकता हूँ? Log of hundred to the base ten is two, तो बेसिकली लॉग हंड्रेड टू के इक्वल होता है। नहीं समझ में आया? उसी तरह अगर आप मेरी बात समझ रहे हैं, लॉग ऑफ थाउजेंड जो है, वैसे कल भी बात हुई थी, लॉग ऑफ थाउजेंड थ्री के इक्वल होता है और लॉग ऑफ टेन थाउजेंड जो है वो फोर के इक्वल होता है। नहीं समझ आया? तो लॉग ऑफ वन जो है वो जीरो के इक्वल होता है। मेरी बात नहीं समझ आ रही। बट अगर वन लिखा हुआ है, फिर से समझिए, अगर वन लिखा हुआ है तो वन का मतलब क्या हुआ कि ten raise power one is equal to ten, तो log of ten to the base ten is one. नहीं समझ में आया? तो बेसिकली जो वन लिखा हुआ है वो किसके इक्वल है? लॉग ऑफ टेन के इक्वल है। नहीं समझ में आ रही मेरी बात भाई? समझ आ रहा है नहीं आ रहा? वो जो वन लिखा हुआ है वो लॉग टेन के इक्वल है। नहीं समझ में आया? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है ये मैं लिख सकता हूँ लॉग ऑफ एक्स का स्क्वायर। नहीं समझ में आया भाई? रूल नंबर थ्री एक्सपोनेंट रूल। आप साथ साथ जो रूल वाला पेज है ना वो खोल के रखिए, ताकि जब मैं रूल बोलूं तो आपको रूल सब दिख, दिख जाए। समझ आ गया? तो रूल थ्री एक्सपोनेंट वाला जो रूल है वो क्या बोलता है? क्या रूल है मैडम, आप बोल दीजिए रूल थ्री क्या है?
A bracket m into n is equal to
Log of a raise to power m, नहीं नहीं, log of
bracket में m होगा इसके
log of m raise to power n is equal to n log m, ठीक है ना? Power rule, I am sorry, power rule. So log of m to the power n is equal to n log m. तो क्या मैं इसको ये ये, ये जो है ये इसको इसके इक्वल लिख सकता हूँ, हाँ या ना? क्योंकि उल्टा करके देखेंगे तो two log two log x के इक्वल हो जाएगा। नहीं समझ में आया? तो पहला जो पार्ट है, पहला जो पार्ट है, ये जो पार्ट है, इसको आप लिख सकते हैं लॉग एक्स स्क्वायर, और दूसरा जो पार्ट है उसको आप लिख सकते हैं लॉग टेन, और दोनों को मिला के क्या आप log x square into ten लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? मेरी बात नहीं समझ आ रही।
ये कौन सा रूल है? ये रूल नंबर वन है। रूल नंबर वन देख लीजिए, नहीं समझ में आया। मैडम आप थोड़ा इस साइड हो जाइए, सुखी जी आप भी इस साइड हो जाइए, नहीं तो तकलीफ में रहेंगे आप। बैग उठा के यहाँ रख दीजिए। अब दिख रहा है आपको ध्यान से? दूसरा जी कोई डाउट है? थोड़ा फिर से घर पे जाके आज के लेक्चर और आज का होमवर्क जो है वो आपको करना पड़ेगा, तब चीज़ें समझ आएंगी, नहीं तो नहीं समझ आएंगी। तो मैं, मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड है वो log of ten x square के इक्वल हो गया। नहीं समझ में आया? ये क्वेश्चन देखे जा, ये क्वेश्चन देखे जा। तो लेफ्ट हैंड साइड जो है वो लॉग टेन एक्स स्क्वायर के इक्वल हो गया। भाई डाउट है तो पूछ लो भाई। तो कहने का मतलब इतना ज़्यादा तामझाम करके मुझे ये समझ आया कि ये जो लेफ्ट में लिखा हुआ है, जो लेफ्ट में लिखा हुआ है वो सारा जो है वो एक्चुअल में किसके इक्वल है? वो एक्चुअल में किसके इक्वल है? वो एक्चुअल में log of ten x square के इक्वल है। नहीं समझ में आया मित्रों, डाउट है? ये मैनिपुलेशन आपको तभी आएगी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, नहीं तो नहीं आएगी। ये मत सोचना ये ऐसी ही आ जाएगी। अब ये जो है ये किसके इक्वल हो गया? लॉग ऑफ 250 के। नहीं समझ में आया? Log of something is equal to log of something, तो something is equal to something. बोल बेटा सीबी, एक्स किसके इक्वल होगा? अरे व्हाट्सअप, व्हाट्सअप देख के हंसता रहता है बावलों की तरह, इस पे ध्यान किया कर। क्या? प्लस माइनस फाइव। सुखी जी यकीन कीजिए लड़का ठीक बोल रहा है। केस है ten x square two fifty के इक्वल है, एक्स स्क्वायर ट्वेंटी फाइव के इक्वल है, एक्स प्लस माइनस फाइव के इक्वल है। मैं रिकमेंड करूंगा प्लस माइनस फाइव लिखिए, बट आपको लगता है आप अंकल जी माफ करो मैं तो पास होना चाहती हूँ, बस के बाहर लटकी हुई हूँ, आप माइनस माइनस करोगे तो बस से गिर जाऊंगी, तो आप टेन करके भी लिख दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आंसर एक्चुअल में प्लस माइनस लिखना चाहिए। फिर आपको ये वाला प्लस फाइव चेक करना चाहिए, क्या प्लस फाइव है? प्लस फाइव चलता है, बिल्कुल ठीक है। क्या माइनस फाइव चलता है? नहीं, माइनस फाइव नहीं चलता क्योंकि लॉग ऑफ नेगेटिव नंबर नहीं लिया जाता, इसलिए नेगेटिव नंबर आपको इग्नोर करना पड़ेगा। तो x का जो आंसर है वो किसके इक्वल होगा? फाइव के। बेटा कोई डाउट है? दूसरा, दूसरा log of two into x, phone उठा ले, log of two into x, log of two into, log of two into x, two into x क्या होता है? Two into five, two into five क्या होता है? Ten. Log of ten to the base ten किसके इक्वल होगा? वन के। नहीं समझ में आया? कोई भी कंपटीशन क्लास टेंथ के बाद, ट्वेल्थ के बाद, बैंकिंग का कंपटीशन, उसमें लॉग आता है, आपको वापस लॉग एक बार रिवाइज करना पड़ेगा। नहीं समझ में आया मिश्रा जी को डाउट? तो अगर कोई डाउट नहीं है, ये क्वेश्चन कीजिए, क्वेश्चन सिक्सटीन कीजिए, अपने आप ट्राई कीजिए, फिर मैं बताता हूँ।